नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले ई डब्ल्यू आर आरक्षण पर। सुप्रीम कोर्ट ने तो फैसला दे दिया है, लेकिन इस पर अभी विवाद क्यों है? और यूपी ट्रिपल एस सी ने आज एक नोटिस जारी की है, छात्रों की बहुप्रतीक्षित मांग पूरी हो गई है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दे दूँ कि एक अन अकेडमी का Relevel प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर विद्यार्थी निःशुल्क टेस्ट दे करके एक जो ऑनलाइन टेस्ट जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, उस टेस्ट को दे करके अपनी मनपसंद की जॉब प्राप्त कर सकते हैं। Relevel बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था। और यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप आई I T N हो या आपने एम बी ए किया हो या कुछ भी किया हो, केवल यहाँ पर पढ़ाई और एक्सपीरियंस से कोई मतलब नहीं। अगर आपके अंदर स्किल है तो यहाँ पर आपको एक टेस्ट देना है और पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको जॉब प्रोवाइड कराई करा दी जाएगी। आगे की जानकारी मैं बाद में दूंगा, लेकिन पहले बात करेंगे EWS आरक्षण की और उसके बाद में हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की। EWS आरक्षण पर अभी भी विवाद है। फैसला तो आ गया सुप्रीम कोर्ट का और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जो सरकार ने दस प्रतिशत आरक्षण कहा था वो लगा लागू किया था एक सौ तीनवां संविधान संशोधन, वो बिल्कुल सही है, आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया जा सकता है। और इसी के साथ में ही अब आर EWS आरक्षण को लेकर के मांग तेज हो गई है। एक लाख तेईस हजार ट्वीट हो चुकी है। अब ये कहा जा रहा है कि ये जो आरक्षण वो आधा अधूरा है, कम से कम तीस प्रतिशत आरक्षण होना चाहिए और साथ में एज वगैरह में छूट भी दी जाए। एज रिलैक्सेशन EWS आरक्षण में अभी भी नहीं दिया जाता है। मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से एस सी, एस टी और ओबीसी को आरक्षण मिलता है उस तरीके से EWS आरक्षण नहीं है, इसमें भी बहुत सारी कमियां भी हैं। चूंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसे लागू किया था तो इसलिए भाजपा ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। वहीं पर जो बेंच गठित की गई थी पांच जजों की, उसमें भी दो जजों ने इस फैसले पर या EWS आरक्षण पर ऐतराज जताया है। लिखा हुआ है कि इसका जो फैसला है वो सर्वसम्मति से नहीं आया है, इसलिए विवाद तो है ही। सोमवार को अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने देश में गरीब तबके के लोगों को उच्च शिक्षण संस्थानों में दाखिले और सरकारी नौकरियों में मिलने वाले दस फीसदी EWS कोटे को बरकरार रखा है। पांच जजों की संवैधानिक पीठ ने तीन दो से इस कोटे के पक्ष में फैसला सुनाया। Chief justice U U Lalit और जस्टिस एस रविंद्र भट्ट ने इस कोटे को गलत करार दिया है और संविधान की मूल भावना के खिलाफ बताया है। इन जस्टिस ने कहा है कि ये जो पचास प्रतिशत की जो सीमा है ये उसको लांघ रहा है। जो दो जज थे जिन्होंने विरोध किया था इस फैसले का और इस पीठ में भी थे, उन्होंने कहा है कि ये देखिए लिखा हुआ है कि जस्टिस भट्ट ने इस विस्तार पर बात करते हुए आरक्षण के लिए पचास फीसदी की सीमा का उल्लंघन करना गलत है, यह संविधान की मूल भावना के खिलाफ है। एक केस था इंदिरा साहनी का केस, जिसमें यह कहा गया था कि पचास प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण नहीं देना चाहिए। उन्होंने कहा कि ओबीसी और एससी एसटी वर्ग में गरीबों की संख्या सबसे ज़्यादा है, ऐसे में आर्थिक आधार पर दिए जाने वाले आरक्षण से इनको बाहर करना भेदभावपूर्ण है। यानी कि जो यह आरक्षण दिया गया है तो उसमें EWS में एस सी, एस टी और ओबीसी क्यों नहीं है, जो ये एक तर्क दिया गया था उसकी यहाँ पर चर्चा की गई है। और कांग्रेस ने इसका विरोध किया है। लिखा पूर्व सांसद कांग्रेस नेता उदित राज ने तो इस फैसले का विरोध जताया। उन्होंने ट्वीट किया कि सुप्रीम कोर्ट जातिवादी है और अब कोई शक EWS आरक्षण की बात आई तो कैसे पलटी मारी कि 50% की सीमा संवैधानिक बाध्यता नहीं है, लेकिन जब भी एस सी, एस टी और ओबीसी को आरक्षण देने की बात आती थी तो इंदिरा साहनी मामले में लगी 50% की सीमा का हवाला दिया जाता था। चूंकि कुछ राज्यों ने 70%, 80% और 90% आरक्षण देने की योजना बनाई थी और ऐसे आदेश भी कुछ राज्यों ने दिए थे जिसको इसका हवाला देते हुए आरक्षण पर रोक हमेशा लगाया जाता रहा है, उसी की यहाँ पर चर्चा की गई है। बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की, लेकिन उसकी पहले बात कर लेते हैं रीलेवल की। रीलेवल के बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि रीलेवल का 800 से ज़्यादा कंपनियों के साथ में टाई अप है और रीलेवल ने एक साल के अंदर कम से कम 1200 लोगों को नौकरी दी है, 90 करोड़ तक की जॉब दी है। यहाँ पर फ्री टेस्ट के द्वारा तो आप जॉब पा ही सकते हैं और टेस्ट में अच्छे नंबर लाने के लिए यहाँ पर कुछ कोर्स भी उपलब्ध हैं जिन्हें आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर रीलेवल दावा करता है कि अगर आपकी जॉब नहीं लगती है तो 50% की धनराशि आपकी वापस कर दी जाएगी और एडमिशन लेने के 14 दिन के अंदर अंदर आपको पूरा का पूरा पैसा आपका वापस कर दिया जाएगा। यहाँ पर जो लिंक मैंने आप लोगों को दी है उसमें आप लोग रीलेवल का जो काउंसलर है उससे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, आप लोग बातचीत कर सकते हैं कि किस तरह की क्लासेस हैं, क्या कोर्स है, या जो फ्री टेस्ट देना पहले बेहतर है या पहले कोर्स लेना बेहतर है, सारी सब कुछ चीज़ें यहाँ पर उपलब्ध करा दी गई हैं। और काउंसलर की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप लोग यहाँ से काउंसलिंग कर सकते हैं। जैसे ही आप कोर्स में एडमिशन लेते हैं, अगर आप पूरी क्लासेस अटेंड करते हैं, असाइनमेंट पूरे करते हैं और उसके बाद में टेस्ट देते हैं तो लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट इतना है कि आपकी जो जॉब है वो लग ही जाएगी। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों जगह दे दी है। अब बात होगी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। यूपी ट्रिपल एस सी ने आज एक नोटिस जारी की है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और मैंने नोटिस को क्लिक कर रहा हूँ, अभी तक मैंने डाउनलोड नहीं किया है और ये डाउनलोड होने वाली है, बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाएगी और डाउनलोड हो गई है देखिए। और 7 नवंबर ये आज की डेट पड़ी हुई है, 7 नवंबर की डेट यहाँ पर पड़ी हुई है। लिखा है कि आयोग की विज्ञापन संख्या 6 परीक्षा 2022 वन दरोगा मुख्य परीक्षा के अंतर्गत प्रधान मुख्य संरक्षक वन एवं वन्य जीव विभाग उत्तर प्रदेश के नियंत्रणाधीन वन दरोगा के 701 पदों पर चयन हेतु 17 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। इसकी लास्ट डेट 6 नवंबर रखी गई थी। शुल्क समायोजन आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 13 नवंबर है। प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत तकनीकी कारणों से दिनांक 6 नवंबर को ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बाधित रही। वेबसाइट सर्वर जो भी खराब चल रहा था, विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाए थे। और मैं बता दूं आप लोगों को, इसके लिए बहुत सारे छात्रों ने मेरे पास भी फ़ोन कॉल्स किया था और बहुत सारे छात्रों ने यूपी ट्रिपल एस से निवेदन भी किया था, ईमेल भी किया था। यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है, डियर सर, वन दरोगा भर्ती की लास्ट डेट 6 नवंबर तक थी, जो 5 को ही फॉर्म भरना बंद हो गया था। अब हमारा फॉर्म कैसे भरे, प्लीज़ डेट एक्सटेंड करें। साफिर खान ये एक छात्र हैं अभी इनसे मेरी बात भी हुई थी, काफ़ी परेशान थे ये छात्र और फाइनली इन छात्रों की जो मांग है वो पहली बार इस तरीके से यूपी ट्रिपल एस ने मान ली है। हालांकि इसके पहले यूपी ट्रिपल एस ऐसा करता नहीं रहा। हम लोगों ने देखा था पिछली बार की पीईटी का जब आवेदन था विद्यार्थी नहीं कर पाए थे और आ, मौका नहीं दिया गया था। फिलहाल ये नोटिस देखिए यहाँ पर, और इसमें जो लास्ट डेट जो 6 नवंबर थी उसको बढ़ा दिया गया है। आवेदन शुरू हो गए हैं, आप लोग अभी भी जाकर के छः सात सौ एक पदों के लिए यहाँ पर भर्ती ये जो आई थी वन दरोगा की काफ़ी अच्छी भर्ती है, इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। और लिखा है कि यहाँ पर आयोग की विज्ञापन संख्या छः दो हज़ार के अंतर्गत ऑनलाइन शुल्क आवेदन सबमिट करने की जो अंतिम तिथि 9 नवंबर तक विस्तारित की जाने का निर्णय लिया गया। अब आप लोग 9 नवंबर तक आवेदन कर सकेंगे। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की तिथि ग्यारह नवंबर ही रहेगी। जो शुल्क जमा करने की जो डेट पहले थी वो डेट अभी भी रखी गई है, तेरह पहले भी थी, तेरह अभी भी है। हाँ, ऑनलाइन आवेदन और रजिस्ट्रेशन की जो डेट है उसको एक्सटेंड किया गया, छः की जगह नौ कर दिया गया। बहुत है आप लोगों के लिए, दो, दो दिन का समय अभी भी है, सात आठ नौ तीन दिन। नीचे लिखा है उक्त विज्ञापन में इस सीमा तक संशोधन समझा जाए, विज्ञापन की अन्य समस्त नियम शर्तें वही रहेंगी जो विज्ञापन संख्या जीरो छः और दो हज़ार बाईस में। तो सारा का सारा जो नोटिफिकेशन वगैरह है वो वही रहेगा। इसमें एक लिखित परीक्षा और फिजिकल भी है, दौड़ भी है 25 किलोमीटर की। इसके बारे में मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, आप लोग उसको सर्च कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा। और एक बार फिर से आपको याद दिला दूं कि री लेवल की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां पर जा करके आप लोग अभी तुरंत जो काउंसलर से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं या डायरेक्ट टेस्ट दे सकते हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।